Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हमारा टॉपिक है जालोर के चौहान। रणथंभौर के चौहान हम लोगों ने पढ़ लिए, अजमेर के चौहान देखे, तो आज हम पढ़ेंगे जालोर के चौहान। तो मैंने आपको बताया था कि चौहान जो है वह rajasthan में चारों तरफ ही फैले हुए थे, अलग अलग इनकी शाखाएं थी। तो जालोर के चौहान जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अलाउद्दीन खिलजी का जो आक्रमण है रणथंभौर पर होता है, उसी तरीके से जालोर पर भी होता है। तो यहाँ हम जालोर के चौहान में जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ जो समकालीन शासक है अलाउद्दीन खिलजी, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिए, जालोर की जो चौहानों की कुल देवी हैं वह है आशापुरा माता। और इस जालोर का जो प्राचीन नाम है वह महर्षि जाबाली के नाम पर जाबालीपुर पड़ा। जाबालीपुर से यह जालोर नाम जो है वह क्यों पड़ा? क्योंकि यहाँ पर जाल वृक्ष जो है वो बहुत ही अधिक मिले, तो यहाँ जाल वृक्ष की बहुतायत के कारण ही जालोर नाम पड़ा। इसके अन्य नाम भी हैं सुवर्णगिरी, कंचनगिरी, सोनगिरी। तो जालोर दुर्ग जो है सोनगिरी पहाड़ी पर स्थित है, इस वजह से इसे हम सुवर्णगिरी, कंचनगिरी, सोनगिरी के नाम से भी जानते हैं। और इसी सोनगिरी के कारण यहाँ के जो चौहान हैं वह सोनगरा चौहान कहलाए थे। अब देखिए, संस्थापक जो है कीर्तिपाल चौहान है। याद रखिएगा कि नाडोल के जो कीर्तिपाल चौहान हैं वह जालोर में चौहान वंश की नींव रखते हैं 1181 ईस्वी में, तो इन्हें वास्तविक संस्थापक माना जाता है। उपाधि इन्हें कीतु एक महान राजा, ये उपाधि देने वाले थे मुहणोत नैन्सी। मुहणोत नैन्सी कौन है? मारवाड़ के जसवंत सिंह के दरबारी विद्वान। अब कई बच्चे जो हैं जिनको नहीं पता है, बार बार वो पढ़ते हैं फिर भी भूल जाते हैं कि मुहणोत नैन्सी कौन है। तो जो मारवाड़ के जसवंत सिंह थे उनके दरबारी विद्वान हैं मुहणोत नैन्सी। इनके द्वारा जो है दो ग्रंथ लिखे गए, मारवाड़ री परगना री विगत और नैन्सी री ख्यात। तो यहाँ पर याद रखना है कि मुहणोत नैन्सी जो है इन्होंने उपाधि दी है कीर्तिपाल चौहान को कीतु एक महान राजा। सूंडा अभिलेख में कीर्तिपाल चौहान को राजेश्वर कहा गया है। किस अभिलेख में राजेश्वर कहा गया है कीर्तिपाल चौहान को? तो वह सूंडा अभिलेख है। कीर्तिपाल चौहान ने सामंत सिंह जो मेवाड़ के थे इनको भी पराजित किया था। तो इतने ही फैक्ट जो है वो याद रखिएगा कीर्तिपाल चौहान के बारे में। उसके बाद जो शासक आते हैं समर सिंह, 1182 से 1205 ईस्वी। तो अभी बहुत ही कम कम समय के लिए जो है शासक आएंगे। समर सिंह ने अपनी पुत्री लीला देवी का विवाह चालुक्य भीम सेकंड के साथ किया था, इतना ही याद रखिएगा। उसके बाद आते हैं उदय सिंह, 1205 से 1257 ईस्वी। तो यहाँ उदय सिंह जो है इनका सामना होता है इल्तुतमिश के साथ। तो यहाँ इल्तुतमिश का सफलतापूर्वक सामना किया था उदय सिंह ने और गुजरात के लवण प्रसाद को परास्त किया था। पंडित दशरथ शर्मा क्या कहते हैं कि उदय सिंह की मृत्यु के समय जालौर उत्तर भारत का संभवतः सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था। नेक्स्ट आते हैं चाचिक देव। तो इनका समय ही याद रखिएगा 1257 से 1282। उसके बाद आते हैं सामंत सिंह 1282 से 1305 ईस्वी। तो देखिए ये कई शासक हुए हैं। कीर्तिपाल चौहान के बाद समर सिंह, उदय सिंह, चाचिक देव और सामंत सिंह। तो इनके बारे में जो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है ये याद रखिएगा। अब हम आते हैं शक्तिशाली शासक कानड़ देव के बारे में। तो यहाँ आपको जो है डिटेल में जानना जरूरी है। कानड़ देव चौहान जो है जिनका समय है 1305 से 1311 ईस्वी, 1296 में गद्दी पर बैठते हैं और जालौर के प्रतापी शासक हैं कानड़ देव चौहान। कीर्तिपाल चौहान जो है वह क्या है, संस्थापक हैं जालौर के चौहानों के। वहीं पर कानड़ देव चौहान जो है वह प्रतापी शासक हैं जालौर के और इनके समकालीन दिल्ली सुल्तान हैं अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी का जालौर पर आक्रमण करने का क्या कारण होता है, तो यह जानना बहुत जरूरी है जो कि एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए रणथंभौर पर आक्रमण करने का क्या कारण था कि एक तो अलाउद्दीन खिलजी के जो गद्दार थे मोहम्मद शाह और केबू, इनको शरण दी हुई थी हमीरदेव चौहान ने, है ना। तो हमने ये चीज पहले जान ली थी। और दूसरा कारण क्या था, दूसरा कारण ये था कि हमीरदेव चौहान ने टैक्स नहीं दिया था, मना कर दिया था। यहाँ पर कारण है जालौर पर आक्रमण करने का कि जो गुजरात लौट रही सेना पर कानड़ देव द्वारा लूट का सामान छीनना और आक्रमण करना। तो दिल्ली से सेना जो है वह गुजरात जा रही थी, बीच में मेवाड़ पड़ता था, तो मेवाड़ में जो है टैक्स वसूला जाता है समर सिंह के द्वारा, मेवाड़ के शासक। तो सेना जो है वह लूट लेती है सारा धन और मूर्ति जो है उसके 5 टुकड़े भी कर देती है, शिवलिंग के 5 टुकड़े कर दिए जाते हैं, ठीक है, गुजरात में। लेकिन गुजरात से सेना जो है अब क्या करती है, मेवाड़ से नहीं जाती है, कहाँ से जाती है, जालौर से होकर जाती है, क्योंकि अगर मेवाड़ से जाती तो वहां समर सिंह दोबारा से टैक्स लेते। तो क्या करते हैं वो जालौर से जाते हैं, लेकिन जालौर में बैठे होते हैं कानड़ देव चौहान। अब वो भी यहाँ से नहीं जाने देंगे। वो क्या करते हैं, उनकी सेना जो है अलाउद्दीन खिलजी की सेना से लूट का धन जो है वह दोबारा लूट लेती है और जो शिवलिंग के 5 टुकड़े थे उन पांचों को जो है जालौर के गांव में स्थापित करवा देते हैं। तो इस वजह से अलाउद्दीन खिलजी की सेना जो है वह वापस चली जाती है और यह चीज अलाउद्दीन खिलजी को बताती है। तो इसी वजह से अलाउद्दीन खिलजी जो है वह आक्रमण करना चाहते थे जालौर पर। दूसरा क्या था कि कानड़देव का जो पुत्र था वीरमदेव, तो इस वीरमदेव से जो है प्रेम हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी की बेटी फिरोजा को। तो ये एक कहानी है कि फिरोजा जो है अलाउद्दीन खिलजी की बेटी जो है वह कानड़देव के बेटे वीरमदेव से मन ही मन प्रेम करने लगी थी। तो ये सोचिए ये एक तरफा प्रेम ही था, वीरमदेव को तो इस चीज का पता भी नहीं था। तो क्या होता है कि जो अलाउद्दीन खिलजी है वह प्रस्ताव लेकर जाता है कानड़देव के पास कि अपने बेटे वीरमदेव का विवाह जो है वह इसकी बेटी फिरोजा से कर दे, लेकिन कानड़देव जो है इसके लिए क्या कर देते हैं, इनकार कर देते हैं। तो जब इनकार करेंगे तो क्या होगा, अलाउद्दीन खिलजी जो है नाराज हो जाएगा और इस वजह से भी वह जालौर पर आक्रमण करता है। तो ये थे जालौर पर आक्रमण करने के अलाउद्दीन खिलजी के कारण। तो देखिए जो लोग फर्स्ट बार जो इतिहास पढ़ रहे हैं rajasthan का, तो उनको बहुत ही आराम से मैं धीरे धीरे इस चीज को बता रही हूँ ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना रहे। घटना जो है 1299 ईस्वी की। 1299 में अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति उलूग खां और नुसरत खां गुजरात में सोमनाथ मंदिर लूटने जाते हैं। बीच में मेवाड़ आता है, जहां शासक समर सिंह के दरबारी निम्बा द्वारा टैक्स वसूला जाता है। अब नाम याद रखिएगा, दरबारी कौन है, निम्बा। और गुजरात जाने देते हैं। गुजरात में सोमनाथ मंदिर से मूर्ति धन लूट लेते हैं और उस समय गुजरात के शासक जो हैं वो कर्ण वघेला थे। वापस दिल्ली जाते हैं तो वो मेवाड़ से ना जाकर कहाँ से जाते हैं, जालौर से जाते हैं, जहां पर कानड़ देव के मंत्री जेता देवड़ा के द्वारा धन मूर्ति छीन ली जाती है और शिवलिंग की मूर्ति के 5 टुकड़ों को अलग अलग गांवों में स्थापित करवाते हैं। सेना जो है वह अब खाली हाथ दिल्ली पहुंचती है, यानी बहुत ही कम धन लेकर दिल्ली पहुंचती है, जो कि जालौर पर आक्रमण करने का कारण बनता है। तो ये स्टोरी जो है वह मैंने आपको बता दी है, याद भी हो गई होगी आप लोगों को, क्योंकि मैंने जब स्टार्ट किया था चौहान राजवंश तो वहां पर भी मैंने ये स्टोरी पहले बताई थी। तो ऐसे ही चीजों को आप बार बार बोलेंगे तो वो चीजें जो है इसी तरीके से स्टोरी की तरह से याद होती भी जाएंगी। अब देखिए घटना है 1305 ईस्वी की। तो यहाँ है जालौर के शासक कानड़ देव, उनका पुत्र वीरमदेव।
और दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति है एन उल मुल्तानी। तो ये 1305 ईस्वी की घटना है जहां पर अलाउद्दीन खिलजी नहीं आता है, वो अपने सेनापति एन उल मुल्तानी को भेजता है। अलाउद्दीन का सेनानायक जालौर आता है और वह क्या करता है, कानड़ देव को समझाता है कि वह उसके साथ दिल्ली चले। अलाउद्दीन खिलजी जो हैं वह उनको बुला रहे हैं, लेकिन कानड़ देव जाने को राजी नहीं होते हैं। फिर भी यह समझा बुझा लेता है कि अगर वह खाली हाथ जाएगा तो अलाउद्दीन खिलजी उसकी हत्या कर देगा। तो इस तरीके की संधि जो है कानड़ देव और एन उल मुल्तानी के बीच में हो जाती है। लेकिन दिल्ली दरबार का माहौल जो है कानड़ देव के स्वाभिमान के विरुद्ध था, तो वह वहां से चला आता है बिना बताए, जिस वजह से अलाउद्दीन खिलजी जो है क्रोधित हो जाता है और इसी वजह से आगे संघर्ष होता है। वहीं पर देखिए मोहनोत नैन्सी क्या कहते हैं कि युद्ध का कारण जो है कानड़ देव के पुत्र वीरमदेव द्वारा सुल्तान की पुत्री फिरोजा से विवाह करने से इनकार करना बताया जाता है। मोहनोत नैन्सी ये कहते हैं कि कानड़ देव नहीं आए थे दिल्ली दरबार में, कानड़ देव ने अपने पुत्र वीरमदेव को भेजा था, जहां पर अलाउद्दीन खिलजी की जो बेटी थी फिरोजा, उसकी नजर वीरमदेव पर पड़ती है और वह विवाह का प्रस्ताव जो है कानड़ देव को भेजा जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। तो कानड़ देव विवाह से इनकार कर देता है। तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है क्या किया जाएगा, आक्रमण किया जाएगा। घटना 1308 ईस्वी, शिवाना दुर्ग। तो शिवाना जो है वह जालौर की कुंजी कही जाती है, जिस तरीके से रणथंभौर की कुंजी जो है झाई दुर्ग कही जाती है। यानी रणथंभौर को विजित करना है तो झाई दुर्ग को विजित करना होगा। इसी तरीके से जालौर को अगर जीतना है तो सिवाना दुर्ग पर अधिकार करना होगा। और यह मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली कही जाती है शिवाना दुर्ग। शिवाना दुर्ग के निर्माता हैं वीर नारायण पवार और यह बाड़मेर जिला हल्देश्वर की पहाड़ी पर स्थित है। शिवाना के प्रशासक हैं इस समय शीतल देव और सोम, जो कि कानड़ देव के भतीजे थे। तो जब सिवाना दुर्ग पर आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी, तो उस समय सिवाना के प्रशासक शीतल देव और सोम हैं। एक तरफ सेना जो होती है सिवाना के प्रशासक शीतल देव और सोम की, और सेनापति यहाँ भावले पवार होते हैं जो संचालन करते हैं। और अलाउद्दीन खिलजी का जो सेनापति होता है यहाँ कमालुद्दीन कुर्ग होता है 1308 ईस्वी में।
तो क्या होता है कि अलाउद्दीन खिलजी का जो सेनापति है कमालुद्दीन गुर्ग, इन पर जो क्या करता है, आक्रमण करता है, लेकिन हर बार की तरह वह भी विफल हो जाता है। अब क्या होता है कि हमेशा की तरह ही ये क्या करते हैं, छल कपट का सहारा लेते हैं। तो ये जो सेनापति होता है भावले पवार, इसको क्या किया जाता है, लालच दिया जाता है। ठीक है, जिस वजह से ही इस सेनापति भावले पवार की वजह से ही सारा जो कंट्रोल है वो अलाउद्दीन खिलजी के पास आ जाता है और यहीं से शुरुआत हो जाती है जालौर दुर्ग पर अधिकार करने की अलाउद्दीन खिलजी की। कमालुद्दीन गुर्ग द्वारा भावले पवार को लालच दिया जाता है और वह पानी के जो स्रोत होते हैं भांडेराव में क्या करता है, गोरक्त मिला देता है, जिससे कि पानी ही अशुद्ध हो जाएगा और जो सेना है वह क्या करेगी बिना पानी के, तो किले के द्वार जो है वह उसे खोलने ही पड़ेंगे। तो 2 जुलाई 1308 को दुर्ग में प्रवेश कर जाते हैं। शीतल देव जो सिवाना के प्रशासक थे उनकी हत्या कर दी जाती है और 10 नवंबर 1308 को सिवाना पर अधिकार हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी का। सिवाना दुर्ग में जौहर जो है मेणादे के नेतृत्व में किया जाता है। अब देखिए जो जालौर की कुंजी है सिवाना, उस पर तो अधिकार हो गया है। अलाउद्दीन जो है सिवाना दुर्ग का नाम बदलकर कर देता है खैराबाद। तो कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि अलाउद्दीन खिलजी जो है सिवाना दुर्ग का नाम बदलकर क्या रखता है, खैराबाद रखता है। तो याद कैसे करोगे, थोड़ा सा इस तरीके से याद रख सकते हो कि जो शिव होते हैं, शिव जो होते हैं इनके आगे किसी की नहीं चलती है। तो अगर शिव से पंगा लोगे तो किसी की खैर नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो, नोट्स में ही आप लिख लीजिएगा कि शिव के आगे किसी की भी खैर नहीं, और जालोर की ओर वह कूच कर देता है। अब देखिए जालोर पर अधिकार करने के लिए आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी। घटना 1311 ईस्वी की। नोट्स देखिए इतने अच्छे तरीके से मैंने तैयार किए हैं कि आप लोग जो है इनको याद करेंगे और जब रिवीजन करेंगे तो एक झलक में ही ये आपको सब याद आ जाएगा। जालोर पर आक्रमण होता है। जालोर के शासक हैं कानड़ देव, इनका बेटा है वीरमदेव और अब हैं सेनापति 1311 ईस्वी में दहिया बीका। दिल्ली के हैं अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, तो अब देखिए इससे पहले जब सिवाना दुर्ग पर अधिकार किया गया था तो उस समय कमालुद्दीन गुर्ग था सेनापति और जो भावले पवार था जालोर की तरफ से उसको लालच दिया जाता है इस वजह से जो शिवाना है उस पर अधिकार हो जाता है। और अब जब जालोर की बारी आती है तो यहाँ पर भी ये यही टेक्निक अपनाते हैं, क्योंकि इन्हें पता है कि आसानी से तो जीता नहीं जा सकता जालोर दुर्ग, तो इस वजह से ये लालच देते हैं यहाँ पर भी सेनापति दहिया बीका को। तो यहाँ पर ये जो दहिया बीका है वो क्या करता है, गुप्त मार्ग बता देता है, सेना प्रवेश कर जाती है, कानड़ देव लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं। पुत्र वीरमदेव, आशापुरा माता जो इनकी कुल देवी हैं जालोर के चौहान शासकों की, तो उनके सामने ही आत्महत्या कर लेता है। ऐसा भी कहते हैं कि जब वीरमदेव जो है आत्महत्या कर लेता है तो फिरोजा जो है वह भी मर जाती है, वह भी आत्महत्या कर लेती है। महिलाओं द्वारा यहाँ जौहर किया जाता है जेतल दे के नेतृत्व में। तो अभी हमने देखा था शिवाना दुर्ग के बारे में, तो वहां पर जौहर जो है वह किसने किया था, याद करिए, अभी अभी मैंने आपको बताया था। तो वहां पर मेणादे के द्वारा जो है जौहर किया जाता है। अलाउद्दीन खिलजी जालोर दुर्ग का नाम बदलकर जलालाबाद रख देता है। तो याद रखना है, जालोर दुर्ग का नाम बदलकर क्या रख देता है अलाउद्दीन खिलजी, जलालाबाद। और शिवाना दुर्ग का नाम बदलकर रख देता है खैराबाद। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। कानड़ देव के आक्रमणों के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलती है? तो ये हमें पद्मनाभ का जो कानड़ देव प्रबंध है इससे मिलती है। वीरमदेव सोनगरारी बात यहाँ से भी मिलती है। और अमीर खुसरो का जो अरबी भाषा में खजाइन उल फुतू है यहाँ से भी मिलती है। फरिश्ता के तारीख फरिश्ता से मिलती है। और नैन्सी का ग्रंथ है नैन्सी रिख्यात से भी हमें कानड़ देव के बारे में जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर हमने जालोर के चौहान जो थे उनके बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ लिया है। एक भी फैक्ट आप लोगों को नहीं छोड़ना है जिस तरीके से मैंने नहीं छोड़ा है। और यहाँ से बाहर आप लोगों का कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, लेकिन एक एक लाइन जो है वह आप लोगों को बिल्कुल याद होनी चाहिए। तो चलिए इसी तरीके से मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक के साथ, धीरे धीरे इनको पूरा अच्छे से कवर करते हुए। Thank you.